पुलिस के ऑफिसर शहीद हुए और इनके शहादत के बाद 24 कंटे से जाद हो चुके हैं कि प्राइमिनिस्टर कुछ नहीं बोले है कोई तुई नहीं किया है यह चुपी अपने आप में बहुत कुछ बोलती है यहां डॉनल्ड ट्रम्प में जिन्होंने बोला था कि इंडिय जहां तक मार सकते ते लाउंज को अपने तक उससे आगे बीट सोग एटम लेज़ तो इसी कि अश्टर से देखा जाए तो पिछले बार चुपी अपने हो यह तो वहां पर जिस तरी सिशांती थी है हमारे प्रीयों और हमारे लुगास्ट मिनिस्टर कोई स्ट्रेटमें न अगर भारत अगर नहीं रहा है इसका अगर भारत कुछ करने वाला है और उसके इंप्लिकेशन जो है बहुत सदा पाकिस्तान को टेखने पर एंगे और उसके बार में जो हमने होगा है बाला कूट कि आपके सबिन देखा इस तरी से पाकिस्तान में खुष्ट के भारतिया अगर है इसके अगर उनको धूल चटाई है तो इसी तरी से अंदेशा कुछ कुछ है कि पाकिस्तान को हो रहा है और हो रहा है तो इसके मुतलबी आगे क्या करता है हमेरे वोजिश्ट कुछ इखती उनकी पास क्या आप्स्सक्राइब है जो या लाइक जिए चैनल को सब्स में हमारी आर्मी के सेना के दो अपसर शहीद हुए और एक जंग कश्मीर पुलिस के ऑफिसर शहीद हुए और इनके शहादत के बाद 24 गंटे से जादा हो चुक है कि प्राइब मिनिस्टर कुछ नहीं बोले हैं कोई ट्वीट नहीं किया है यह चुपी अपने आप में बहुत कुछ बोलती है यह याद है आपको फुलवामामा इन गम फद्व जिसके अनेasis के अमरीकन प्रेजदेंट डॉनल्ड ट्रंक में जन्हों ने बोलाथा कि इंडिया कुछ बोल नहीं घा है इसका मतलब पर कुछ बढ़ा करने जा रहा है एंडिया और हुआ भी पाला कोट में ऐसा हमला हुआ जो कि इतिहास में कभी नहीं हुआ था एक ऐसी स्ट्राइक जो के एक टाइम पे हम सुनते थे सिर्फ इस्रेल करता था दूसरे कंप्री में जाके वो स्ट्राइक कि इस बार भी ज कुछ तो करवर है साथ में आप आला कोट जैसी स्ट्राइक की अठकले लग रही है यह इस अठकले भी लग दिए कि कहीं सर्चिकल स्ट्राइक को सकती है कहीं पर सीधा निशाना लिया जा सकता है पाकिस्तान इन अठकलों पे पाकिस्तान हमारे चैनल देखता है सुगार या तीन से चा सो किलेमेटर को पीछे ले गए हैं लोग साथ चाहते हुए दिख रहे हैं यह खबरे आ रही है जो सैटाइक पैड़िक्ट्र जैसे ही मेरे बाद आई कि वह मंगवाई है जैसे ही है मैं आप आप दो बताऊंगा कि बाड़ियां खडई है लोग जात पाकिस्तान में भी हालत यह है कि पाकिस्तान के आतकबादी जो अपने ठीकाने छोड़के कहीं पूरदरास के गाउं में जाके छोप रहे हैं कहीं शेरों के बिल्डिंग में छोप रहे हैं पता हैं इंडिया से बिल्ड नहीं करेगा इसलिए यह ली कि पिछली बार पहावलपुर प्रूस्टार्गेट था मुरीदगेड पहावलपुर में जैश का हैट्वाटर था यह टागेट पिछली बार भी लिया गया था लेकिन अल्टिमेटली बाला पोर्ट को क्यों चुना सब्सक्राइब करें का काम शुरू हो गया है इन दोनों को खाली करा के लोगों को कहीं कहीं पेश दिया गया है दोनों जगा से दोनों जगा से आतंतवादी गाया बहुते दिख रहे हैं गाडियां आती जाते दिख रहे हैं इसका मतलब आतंकी छोड़कर भाग रहे हैं आतंकियों को तर है कि कही हमनी एसा हो के हम पर हमला हो जाए यह दोनों के दोनों पिछली बार भी टागेट पर थे और इस पार पर होगे हो और हमें प्रॉलम आएगी हम नहीं चाहते हैं कि इंसानी हुकूम को प्रॉब्लम है या लोग मारे जैए लेकिन अब की बारे शायद इंडिया को ना तो पाकिस्तान की आर्मी में बाते चल रही हैं मीटिंग्स चल रही है कि हमें करना क्या है कि लोग इननों को कहीं पीछे ले जा रहे हैं ऐसा पता लग रहा है वो आर्मी में जो मीटिंग्स चल रही हैं उनसे पता चलता है कि पाकिस्तान सीरियसली कहीं पे पाकिस्तान ओर रियाक्शन नहीं दिखाना चालता